उम्मीद करता हूं आप सब लोग स्वस्थ होंगे। ठीक है, अब हमने अपने एक मैथ का चैप्टर कंप्लीट किया, एक चैप्टर हमने कंप्लीट किया इंटेलिजेंस का। अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं अपनी जीएस की तरफ, क्योंकि थोड़ा पार्ट ना हम इसका भी कर लेते हैं, जिससे कि आपके सारे सब्जेक्ट एक साथ पैरेलली चलते रहें। नहीं तो ऐसा हो सकता है ना कि मैथ का आपका ज्यादा सिलेबस हो गया, इंटेलिजेंस का ज्यादा हो गया और जीके हमने टच भी नहीं किया, तो वहां कॉन्फिडेंस लो आ जाता है। तो हम यहाँ स्टार्ट करते हैं अपनी एंशिएंट हिस्ट्री शुरुआत से। तो आपको जैसे यही पता चल रहा होगा, सबसे पहले मैं आपको थोड़ा ब्रीफ दे दूं हिस्ट्री की। ठीक है, तो आपका जो हिस्ट्री होती है, सबको पता होता है कि हिस्ट्री का मतलब क्या होता है। Study of past is called history, यानी कि जब हम क्या करते हैं, पास्ट की स्टडी करते हैं। अब पास्ट की स्टडी किस लिए करते हैं? अब केवल पास्ट की स्टडी ही अकेली हिस्ट्री नहीं होती है। अगर आप थोड़े ऊपर लेवल पे कभी आपने हिस्ट्री देखी होगी, या जो यूपीएससी की तैयारी करते हैं या जो पीएचडी वगैरह करते हैं, तो हिस्ट्री में केवल यही नहीं आता है कि ये ऐसा क्यों हुआ था, मुगल इंडिया में क्यों आए थे। इसमें आपका पूछा जाता है कि ऐसे क्या कारण थे, ऐसे क्या रीजंस थे जिसकी वजह से मुगल इंडिया में आ पाए। तो यानी कि हिस्ट्री अकेला केवल एक सब्जेक्ट नहीं है, ये एक एनालाइज करने वाला टॉपिक भी है कि वो किस वजह से इंडिया में आए, और इससे हम सीख भी ले सकते हैं कि हमारे किस रूलर ने क्या गलती की जिसका इंपैक्ट बाद में बहुत बड़ा हुआ। तो ये आपको छोटी-छोटी चीजें इसमें याद रखना है। समझ में आया? हम ज्यादा वो ना करते हुए अपने टॉपिक पे आते हैं। तो हिस्ट्री को यहां तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। आपकी सबसे पहले एंशिएंट, फिर मेडिएवल और मॉडर्न। समझ में आया? आपकी एंशिएंट, मेडिएवल और मॉडर्न। अब आपको पता चल रहा होगा मॉडर्न यानी कि लेटेस्ट, मेडिएवल यानी कि बीच की, और एंशिएंट यानी कि पुरानी। तो इनके अगर हम टाइम पीरियड की बात करें आपका, तो ये हमारा होता है 2500 बीसी टू आपका 712 एडी, और यहां 712 एडी से आपका कितना होता है 1498 एडी। ये आपका मेडिएवल का है। और मॉडर्न का आपका 1498 से और जब तक हम आजाद नहीं हो गए थे यानी कि 1547 तक। तो यहां इस तरीके से आपकी ये क्या है, टाइम पीरियड बांटे गए हैं कि हमें शुरुआत से यानी जब से हमारा सिविलाइजेशन चला है इंडस वैली सिविलाइजेशन से, यानी 2500 बीसी से और 712 एडी तक हमने क्या रखा है इसको एंशिएंट हिस्ट्री में, और मेडिएवल में क्या रखा है हमने 712 एडी से 1498 एडी, और यहाँ 1490 एडी से, और यहाँ 1947 है, 1547 नहीं है जब हम आजाद हुए थे। समझ में आया? हम देखते हैं इनका टाइम पीरियड यहीं क्यों डिवाइड किया गया है। तो यहाँ आपको स्टार्टिंग पार्ट तो पता होगा कि 2500 बीसी से क्या हुआ, हमारी सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई थी, यानी कि इसके पहले हमें कोई मिलता ही नहीं है, हमें कोई प्रूफ ही नहीं मिलता कि इसके पहले सिविलाइजेशन थी। तो जहां से हमें प्रूफ मिलते हैं, सबसे पहले हम ये चीज समझते हैं कि हिस्ट्री को हम पढ़ते कैसे हैं, यहां नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो हिस्ट्री को हम पढ़ते कैसे हैं, मान के चलो आप, आपने कहा कि पृथ्वीराज चौहान का जो बैटल हुआ था वो मोहम्मद गौरी से हुआ था। अब आप कैसे कह सकते हो, क्या उस टाइम गूगल था या वीडियोग्राफी हुई थी? तो आप कैसे कह सकते हो? सोर्सेस से। कौन कौन से सोर्सेस से? एक तो उनके पिलर्स वगैरह आपको मिले, या फिर उस टाइम के जो स्कॉलर्स थे उनकी बुक्स वगैरह थी, तो इस तरीके से, या फिर उनके महल वगैरह जो कुछ उनके मतलब एक तरीके से प्रूफ बचे रहते हैं, उनके थ्रू हम ये कहते हैं कि हाँ ये चीज सही है। तो ऐसे ही हमें अब 1500, 2500 बीसी के पहले हो सकता है कि कुछ हो, ऐसा नहीं है कि नहीं होगा, क्योंकि हमने पढ़ा है ना कि हम ह्यूमंस का एवोल्यूशन हुआ, पहले हम आदि मानव वगैरह थे, पर यहां हमने देखा कि डायरेक्ट हम कहां आ गए, आपके सिविलाइजेशन में। सिविलाइजेशन का मतलब एक तरीके से जैसे सिटीज होती हैं ऐसे, और इंडस वैली सिविलाइजेशन अपनी सिटीज की वजह से ही जानी जाती है। तो अब ऐसा तो है नहीं कि हम जो पहले एवोल्यूशन के पहले हम कहाँ रहते थे, गुफाओं में रहते थे और सीधे यहाँ आ गए, तो उसके पीछे भी कई हजारों लाखों साल हो गए, पर हमें उसका कोई भी क्या नहीं मिला, हमें उसका प्रूफ नहीं मिला, इसलिए हम मानते हैं कि इसके पहले कुछ था ही नहीं। आपका कहां से था, 2500 बीसी से, जब तक हमें प्रूफ मिले। अब 2500 बीसी, क्योंकि इसके पहले कुछ मिला ही नहीं तो हम पढ़ेंगे नहीं, तो 2500 बीसी से यहां बात करते हैं 712 एडी। ये 712 एडी इंपॉर्टेंट है कि यहां तक ही क्यों पढ़ा, क्योंकि अगर यहां आप देखोगे तो आपका अभी तक इन्वेजन नहीं हुआ था बाहर से, आपका बाहर से इन्वेजन नहीं हुआ था, और 712 में ही सबसे पहले आपके फॉरेन इन्वेजन स्टार्ट हुआ। कौन सा? आपके महमूद गजनवी, महमूद गजनवी, ठीक है। आपके ये क्या हुआ कि फॉरेन इन्वेजन आपका स्टार्ट हो गया। तो जैसे ही फॉरेन इन्वेजन, इन्वेजन स्टार्ट हुआ, मींस बाहरी आक्रमणकारी चालू हो गए इंडिया में आना। जो आपने लूट मार सुनी होगी कि आपका सोमनाथ मंदिर तोड़ा, या मान के चलो आपका ये काफी सारे आपके नालंदा यूनिवर्सिटी जलाई गई। तो जब ये चीजें शुरू हुई तो ये आपकी हमने किसमें ली, मेडिएवल इंडिया में, ठीक है। तो इसीलिए 712 एडी और 2500 बीसी तक हमने माना कि ये टाइम पीरियड है हमारा किस चीज का, एंशिएंट हिस्ट्री का। समझ में आया? अब ये बीसी और एडी क्या है अभी हम ये भी समझेंगे, थोड़ी देर बाद ये भी समझेंगे। सेम आपका 712 एडी आपको पता चला यहां आया। अब ये तो आपको पता चल गया कि यहां से हमने क्यों लिया, लेकिन 1498 में क्या हुआ, 1498 में प्यारे बच्चों अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने सुना होगा कि 1498 में सबसे पहला यूरोपियन इन्वेजन हुआ है। अभी तक जो इन्वेजन हुआ रहा, हो रहा था ये अफगानिस्तान, तुर्की या सेंट्रल एशिया में से हो रहा था, पर यहां आपका क्या हुआ कि सबसे पहले वास्को डिगामा भारत आया, यानी कि एक तरीके से कहा जाए यूरोपियन लैंग्वेज में, क्योंकि हम जो ये हिस्ट्री पढ़ रहे हैं हमारी हिस्ट्री किसने लिखी है, ब्रिटिशर्स ने, तो उनके अकॉर्डिंग वो लोग मॉडर्न है और हम लोग पिछड़े हुए थे। इसलिए जब 1498 में यूरोपियंस आना शुरू हुए तब इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आपका क्या आया, मॉडर्नाइजेशन। तो इसलिए यहां हमसे कहा गया कि 1498 से अब आप पढ़ोगे मॉडर्न इंडिया, क्योंकि इंडिया को हम लोगों ने मॉडर्न किया है। और कब तक मॉडर्न किया आपका, 1947 तक, जब तक हम आजाद नहीं हो गए। तो इसलिए हम इन्हें इस इस पार्ट में तोड़ के पढ़ते हैं तीनों को। ये आपका इंपॉर्टेंट है, कभी पूछ ले तो ये आप याद रखना। अब हम देखते हैं कि ये बीसी और एडी का क्या खेल है, ठीक है, ये भी देखते हैं, ये भी इतने इजी समझते हैं। चलो अब हम देखते हैं कि ये बीसी और एडी में क्या डिफरेंस है। चलिए, आप लोगों में ज्यादातर लोगों को मुझे पता है मैथ में थोड़ा इंटरेस्ट होगा और मैथ की आपको अच्छी नॉलेज भी होगी, तो हम इसे मैथ से ही कनेक्ट करके देखते हैं। आप लोगों को पता है ना कि ये एक मैथ में नंबर लाइन होती है, होती है कि नहीं होती है? होती है। यहां आपका क्या लाई करता है, जीरो। और अगर हम इसके इस साइड जाते हैं तो one two three four dash dash dash, यहां आपका इन्फिनिटी तक चले जाते हैं। जाते हैं कि नहीं जाते हैं इन्फिनिटी तक? और सेम चीज अगर हम इस साइड जाते हैं तो आपका minus one, minus two, minus three, minus four और माइनस फाइव और डैश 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 आपकी यहां भी हम माइनस इन्फिनिटी तक जाते हैं। जाते हैं कि नहीं जाते हैं? अब हम इसको आपका यहां कंपैरिजन करते हैं। अब यहां आपने एक चीज सुनी होगी कि बिफोर क्राइस्ट, ठीक है, यानी कि क्राइस्ट के जन्म के पहले। तो अब क्राइस्ट क्या थे? आपको पता होगा कि यहां जीसस क्राइस्ट एक है जो क्रिश्चियनिटी के गॉड माने जाते हैं। समझ में आया? तो उनके बर्थ को यहां हमने टाइमलाइन माना जीरो, यानी कि जब उनका बर्थ हुआ था वो टाइम क्या था, जीरो था। अब उसके बाद आपने देखा होगा वन ईयर हुआ, टू ईयर हुआ, हंड्रेड ईयर हुआ, फिर टू हंड्रेड हुआ, फिर यहाँ फाइव हंड्रेड, then thousand, और ऐसे अभी कौन सा ईयर चल रहा है, टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर। यहां तक क्लियर है? और जैसे ये निगेटिव लाइन होती है तो अब सीधी सी बात है कि इनका जब जन्म हुआ उसके बाद का तो हमने इंसिडेंट ले लिए, पर जो इनके पहले जन्म हुआ है ऐसा तो है नहीं कि इनके जन्म, जन्म से पहले कुछ घटनाएं नहीं हुई होंगी, कुछ इंसिडेंट नहीं हुए होंगे। तो इनके पहले जो इंसिडेंट हुए हैं उनको हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे जब जीरो हमने यहां मान लिया, तो उन्हें हमने इस तरीके से माना कि ये यहां उल्टी चलेंगी। कैसे उल्टी चलेंगी? जैसे आप देखिए यहां आपका क्या हुआ, वन मान लिया हमने, यहां टू मान लिया, यहां थ्री मान लिया, यहां फोर मान लिया और डैश डैश डैश। जैसे जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन थी वो आपकी कब से स्टार्ट हुई, टू फाइव डबल जीरो। समझ में आया कैसे हुआ कि यहां बिल्कुल अपोजिट चल रहा है। अब जैसे यहां हम एक और क्वेश्चन के थ्रू समझते हैं, अगर आपसे पूछा जाए कि इंडस वैली सिविलाइजेशन को हुए कितना टाइम हुआ है स्टार्ट हुए, तो आप यहां क्या कहोगे कि सर यहां से जीरो से पहले हम इन्हें काउंट करेंगे, मींस पच्चीस सौ ईयर तो ये हो गए और दो हज़ार चौबीस साल ये हो गए। कहोगे कि नहीं कहोगे? यानी कि इसे प्लस करके आप निकाल सकते हो कि सर फोर्टी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फोर ईयर पहले हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई थी। तो यहां आपको समझ में आया होगा कि बीसी और एडी का क्या खेल होता है, कि इस साइड वालों को हम क्या कहते हैं एडी और इस साइड वालों को हम कहते हैं बीसी। तो अगर आपसे कहा जाए, अगर आपसे कहीं क्वेश्चन आए कि हमारा जो ऐसे जो वैदिक कल्चर है वो आपका कब से स्टार्ट हुआ, थाउजेंड बीसी से, तो मींस आपका यहां कहीं मान लो हम थाउजेंड बीसी मान ले रहे हैं, तो यहां जीरो पहुंचने में थाउजेंड ईयर हो गए और प्लस यहां टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर हो गए, तो यानी थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फोर ईयर्स पहले हमारा वैदिक सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो अब हमें क्या करना है कि पहले अगर हम पढ़ेंगे एंशिएंट हिस्ट्री में तो हमें ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से आगे की तरफ चलना है। तो आप लोग कंफ्यूज मत होना। जैसे मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जांपल दूं, आप आगे हिस्ट्री में पढ़ोगे कि चंद्रगुप्त मौर्य का आपका जो क्राउनिंग हुआ था वो कब हुआ था, थ्री ट्वेंटी टू बीसी में, ठीक है, और उसकी डेथ हुई टू नाइंटी एट बीसी में। तो अब नॉर्मली तो आप कहोगे कि सर किसी का जैसे मान के चलो आपका बर्थ हुआ है टू थाउजेंड नाइन में और शायद डेथ होगी आपकी ट्वेंटी वन हंड्रेड में, तो ये यहां से यहां तक चल रहा है, मैं समझ में आ रहा है कि भाई पहले जन्म हुआ देन उसकी डेथ होगी किसी पर्सन की। पर यहां आप देख रहे होगे कि उल्टा नहीं हुआ कि थ्री ट्वेंटी टू में आपका क्या हो रहा है, उसकी क्राउनिंग हो रही है, यानी कि वो राजा बन रहा है और डेथ उसकी हो रही है टू नाइंटी एट में। ये तो वही हुआ ना कि ट्वेंटी वन हंड्रेड में वो पैदा हुआ और टू थाउजेंड नाइन में मरा, सेम हुआ। लेकिन ये क्यों हुआ, क्योंकि यहां हम माइनस में काउंट करते हैं। और जैसे कि मैंने आपको कहा था कि मैथ से हम इसे रिलेट करके देखेंगे, मैथ में जो माइनस की आपकी डिजिट होती है, जैसे माइनस एट और माइनस टू, इनमें से बड़ा कौन है, माइनस टू। आपने सुना होगा ना कि माइनस में जो आपकी छोटी डिजिट होती है वो हमेशा बड़ी होती है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि यहां ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से इधर की तरफ चलते हैं, हमें जीरो पे पहुंचना है तभी तो हम आगे जाएंगे। तो यहां आएगा twenty four nine nine comma twenty four nine eight. तो ऐसे ही अब ये राजा कब बना था आपका चंद्रगुप्त मौर्य, थ्री ट्वेंटी टू यहां आया और आगे की तरफ गए तो ये टू नाइंटी एट में इसकी डेथ हुई। फिर आगे जाते जाएंगे और जीरो पे पहुंचेंगे। तो ये खेल होता है आपका बीसी का और एडी का।
तो इसे देख के आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि हमें लगभग लगभग 2500 इयर्स, जैसे कि आपको पता ही है एंशिएंट हिस्ट्री में हमें बीसी में ही पढ़ना है और केवल 712 ईयर एंशिएंट हिस्ट्री में हमें एडी में पढ़ना है। तो आपका ये पोर्शन ज्यादा है। इसमें कई सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। मैंने एक बच्चे से पूछा, मैंने कहा ये बताओ ये आपको नहीं लगता कि ये उल्टा लिखा हुआ है? कह रहा हाँ सर बुक वाले ने गलत लिखा हुआ है, पहले उसका जन्म होगा तभी तो राजा बनेगा, ये कैसे उल्टा हुआ? तो आपको इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना है। यहां आपको ये चीज क्लियर होनी चाहिए कि इसका ये क्या फंडा है। ठीक है, समझ में आया अच्छे से? चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे देखते हैं कि एंशिएंट हिस्ट्री में हमें पढ़ना क्या-क्या है। ठीक है, क्योंकि हमें यह भी तो देखना है, केवल पढ़ाई शुरू कर दी, कहां तक जाना है, क्या पढ़ना, तो ऐसे तो नहीं होता ना, तो हमें पढ़ना भी है। तो सबसे पहले अगर हम एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो इसमें हमें देखना है आपकी इंडस वैली सिविलाइजेशन, जो मस्ट है, आपकी पढ़ना ही पढ़ना है, इंडस वैली सिविलाइजेशन। अब इंडस वैली सिविलाइजेशन के अगर हम टाइम पीरियड की बात करें तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसका टाइम पीरियड आपका 2500 बीसी से और आपका 1750 बीसी तक। समझ में आया? यानी कि अप्रॉक्स आपकी 750 इयर्स के आपको इसका पढ़ना पड़ेगा। यानी जो हमारी इंडस वैली सिविलाइजेशन रही है वो कितने टाइम तक इसने एग्जिस्ट किया, आपकी 750 इयर्स। फिर देन इसके बाद एक नई सिविलाइजेशन स्टार्ट हुई आपकी, कौन सी? वैदिक, वैदिक सिविलाइजेशन। अब यहां कंफ्यूज मत होना, वैदिक सिविलाइजेशन, अब जैसे इनके नाम से ही आपको इनका ओरिजिन पता चल रहा होगा, जैसे इंडस वैली सिविलाइजेशन इसका नाम है, मींस इसका क्या हुआ कि जो इंडस आपकी रिवर है और उसकी ट्रिब्यूटरी है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज क्लियर कर दूं कि ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन नाम है ना, ये उस टाइम नहीं था, ये उस टाइम किसी ने नाम नहीं दिया था इंडस वैली सिविलाइजेशन। ये क्योंकि हमने जब उसकी खुदाई की, हमें जो ये शहर मिला है, ठीक है, तो ये कहां मिला है, आपके इंडस की वैली में ही मिला है। ज्यादातर जो इसकी सिटीज थी मेन मेन, आपका मोहनजोदड़ो, हड़प्पा वगैरह, ये आपके इंडस की क्या मिला है, इंडस के ही किनारे किनारे उसकी ही वैली में मिला है, इसलिए हमने इसका नाम रख दिया इंडस वैली सिविलाइजेशन। और इसका दूसरा आपका नाम क्या है, हड़प्पन सिविलाइजेशन। अब हड़प्पन सिविलाइजेशन क्यों? क्योंकि हमें जो सबसे पहली आपकी सिटी मिली है ना खुदाई के दौरान, वो आपकी 1921 में यही मिली थी हड़प्पा, तो इसलिए हमने इसका नाम हड़प्पा भी रख दिया।
आपकी जो इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमें जो कुछ उसका मतलब जो एक तरीके से कहा जाए पिलर्स या शिलालेख मिले हैं ना, तो उनकी लैंग्वेज को अभी तक हमने डिकोड नहीं कर पाया है कि इसमें लिखा क्या है। तो हमें अभी तक एग्जैक्ट नहीं पता कि इस सिविलाइजेशन को उस टाइम क्या कहते थे। हमने केवल अपने प्रिडिक्शन के अकॉर्डिंग, क्योंकि अपनी हमें क्या लगा कि भाई ये इंडस वैली सिविलाइजेशन इंडस के किनारे मिली है, तो इस सिविलाइजेशन का हम नाम रखते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। समझ में आया? अब यहां हम देखते हैं वैदिक सिविलाइजेशन। आपकी वैदिक सिविलाइजेशन का मतलब क्या हुआ, जैसे कि ये था इस टाइम पे जो ये टाइम पीरियड है आपका कौन सा, 1500 बीसी से 600 बीसी तक। तो अब इस टाइम पीरियड के बारे में हमें कहीं कुछ नहीं मिलता, यानी कि न तो हमें कोई शिलालेख मिले ना कुछ मिले। इस टाइम पीरियड को हम केवल कैसे देख पाए या कैसे हमने एजम्पशन कर पाए, क्योंकि इस टाइम पीरियड के बारे में हमें केवल और केवल वेदों से मिला है। ठीक है, कहां से? वेद से। तो इसलिए इस टाइम पीरियड को हमने क्या कहा, वैदिक सिविलाइजेशन। अब इसे भी दो पार्ट में आपके डिवाइड किए गए हैं। सबसे पहले ऋग्वैदिक एज और सेकंड आपका लेटर वैदिक एज। अब इन दोनों में आपको जैसे दिख रहा होगा, ऋग्वेद का मतलब आपका 1500 से बीसी से लेके आपका 1000 बीसी तक। इस टाइम पीरियड का आपको किससे मिला है? ऋग्वेद से, जो हमारा पहला वेद है आपको पता होगा और सबसे बड़ा वेद भी है। इसे खैर हम आगे पढ़ेंगे। तो इस टाइम पीरियड के बारे में आपको यहां से पता चला है, इसलिए हमने इसका नाम दिया है ऋग्वैदिक एज। और यहां 1000 से लेके आपका 600 बीसी तक आपको कहां से मिला है? बाकी के जो वेद हैं हमारे, जो बाकी के तीन वेद बचे उनसे मिला है, इसीलिए इसे नाम दिया गया है लेटर वैदिक एज, यानी ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, यानी कि आफ्टर ऋग्वेद जो बाकी के तीन वेद हैं। तो यहां हमें ये पढ़ने हैं। देन फिर यहां से आपके स्टार्ट होंगे महाजनपद, जिनके बारे में आपने सुना होगा, मगध हुआ आपका, कौशाम्बी, अवंती, वज्जी, ये सब आपके यहां से स्टार्ट होंगे। यानी कि जो राजा रानियों की कहानियां आपको अच्छी लगती हैं वो आपके यहां से स्टार्ट होंगे, फ्रॉम देयर। और वो कैसे यहां राजा और रानियां बने उसकी भी स्टोरी आपकी वैदिक एज में छुपी हुई है और बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर आपको देखना है या सुनना है तो आप हमारे साथ अगले पार्ट में बने रहिए। थैंक यू, मिलते हैं हम अपने दूसरे पार्ट में।